जेसा कि आपने गई बार सुना होगा कि एंटी ऑक्सिडंट युक्थ पदार्थ हमारे शरीर के लिए अत्यंत लाबकारी होते हैं पर क्या आप जानते हैं कि ये एंटी ऑक्सिडंट क्या होते हैं 돼 ये किस प्रगार कारे करते हैं? आईए, आज हम आपको बताते हैं कि एंटी आक्सिडेंट क्या होते हैं और ये हमारे शरीर के लिए क्यों जरूरी है? शरीर में होने वाली विबन निक्रेयाई जैसे बाचन, स्वशन आधी में आक्सिकरेंट का उपयोग होता है आक्सिकरेंट प्रकेरिया के दौरान ऐसे अनेक उतपाद हमारे शरीर में पनपने लगते हैं जो हमारे शरीर को नुकसान पहुँचाते हैं Antioxidant इन अधिरिक्त नुकसान धे उत्वादों को नश्ट कर कई तरह के जानलेवा बीमारियों जैसे दिल की बीमारियां, कैंसर आधी से हमारी रक्षा करता है आईए जानते हैं आखर Antioxidant हमारे शरीर के लिए क्यों जरूरी है Antioxidant हमारे शरीर को बायो केमिकल्स के दुश्प्रभाव से बजाए रखते हैं ये हमारे शरीर में लाल रक्त कोशिकाओं की संख्या में व्रधीकर इम्मिनिटी को मजबूत बनाते हैं Antioxidant हमारी त्वचव को धूप और सूर्य की हानिकार किर्णों से बजाए रखने के लिए अत्यधिक Oxygen के अवशोशन के योग्य बनाता है Antioxidant हमारे शरीर की कोशिकाओं को मजबूत और स्भूर्तिवान बनाए रखता है इससे हमारा शरीर सक्रिय और स्वस्त बना रहता है Antioxidant अतिरिक्त बेक्टिरिया को नश्ट कर शरीर में कोशिका निर्मान और कोशिकाओं की संख्या में व्रिधी करने में सहायक होता है इससे कई जानलेवा बीमारियों से हमारे शरीर को सुरक्षा मिलती है इस तरह Antioxidant हमारे शरीर के लिए एक अत्यंत लाबकारी तत्वा है जिसे पौश्टिक भोजन के जरिये ही प्राप्त किया जा सकता है आप पैरामेडिकल से संबंदित कोर्सस के लिए हमारी वेबसाइट www.dpmiindia.com पर विज़ट कर सकते हैं DPMI सर्फ शिक्षा होनर ही नहीं बगी सम्मान के साथ सुनिष्चित रुजगार थांक यू DPMI